नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, ओम शांति। दर्शकों, एक बार फिर से मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ ज्ञान खजाने से भरपूर इस कार्यक्रम Gyanoday संतोष दीदी के संग। दर्शकों, आज के टाइम में आपने देखा होगा कि लोगों की भीड़ बढ़ती जा रही है और जहां लोगों की भीड़ बढ़ती जा रही है वहां इंसान और भी ज्यादा डे बाय डे अकेला होता जा रहा है। लोनलीनेस, और ये एक ऐसी बीमारी है जो धीरे धीरे आदमी को टेंशन, डिप्रेशन की ओर ले जाती है, जहां उसका जीवन तनाव में, गमगीन स्थिति में, परेशानी में, दुख में बीतता चला जाता है। और ऐसा व्यक्ति समाज से, अपने साथ के लोगों के साथ कट ऑफ होना शुरू हो जाता है। और फिर वो ये कहता है कि मैं इसलिए अकेला रहता हूँ क्योंकि मुझे जीवन में कोई समझता नहीं है, मुझे कोई प्यार नहीं करता है, फलानी बात है, फलानी परिस्थितियां ऐसी आ गई हैं जीवन के अंदर, इसलिए मैं अकेला रहना पसंद करता हूँ, इसलिए मैं एकांत में रहना पसंद करता हूँ। लेकिन साइड बाय साइड उसका जो जीवन है नीरस और खोखला बनता चला जाता है। तो कैसे इस अकेलेपन की बीमारी को हम जीवन से दूर कर सकते हैं, कैसे जीवन को आनंदमयी बना सकते हैं, और हम ये भी जानेंगे कि ये जो दो शब्द हैं, अकेलापन और एकांत, क्योंकि अक्सर करके हम ये बात कह जाते हैं कि मुझे एकांत चाहिए, मुझे शांति चाहिए, बातों से हम किनारा करना शुरू कर देते हैं। तो वास्तव में ये अकेलापन और एकांत क्या एक ही शब्द है या अलग-अलग है? इसी विषय पर आज हम विस्तार से चर्चा करेंगे। हमारे बीच में मौजूद हैं आदरणीय संतोष दीदी जी। Gyanoday इस कार्यक्रम में बहुत बहुत तहे दिल से स्वागत करती हूँ। ओम शांति।
ओम शांति।
दीदी, आज जो विषय हम उठाने वाले हैं वो एक ऐसा विषय है जो मैं कहूँगी कि विश्व की एक बहुत बड़ी आबादी इस बीमारी से जूझ रही है, और वो है अकेलापन।
आजकल हम देखते हैं कि आजकल आ, कहते हैं कि भीड़ बढ़ती जा रही है, लेकिन इंसान फिर भी अकेला होता जा रहा है। आजकल बहुत सारे माध्यम बन चुके हैं, आजकल हम व्हाट्सएप है, फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, बहुत लोगों से कनेक्टेड रहते हैं, लेकिन फिर भी इंसान आज अपने आप को अकेला महसूस करता है। आजकल कई ऐसी बातें भी होती हैं जो घर में मान लीजिए संबंधों में कोई टकराव हो गया, कॉन्फ्लिक्ट हो गया, फिर हम दुखी होकर के कहते हैं कि मुझे एकांत चाहिए, मुझे अकेला छोड़ दो, ऐसी बातें हम करने लग जाते हैं। तो पहली बात तो मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि ये दो शब्द हम अक्सर करके इस्तेमाल करते हैं कि मुझे अकेलापन खाता जा रहा है या मुझे एकांत चाहिए, मुझे अकेला छोड़ दो। तो ये एकांत और अकेलापन, ये दो शब्द हैं, क्या ये एक जैसे ही है या फिर इन दोनों में कोई अंतर है?
अभी ये दो शब्द हैं तो ज़रूर ये दोनों का अर्थ भी अलग अलग है।
जी।
अकेलापन जो है वो बाहर जगत के ऊपर आधारित है और एकांत जो है वो आंतरिक स्थिति के ऊपर, आंतरिक जगत पर आधारित है। जिस समय पर हम बाहर जगत को देखते हैं, बाहर जगत की परिस्थितियों को देखते हैं, व्यक्तियों को देखते हैं, वस्तुओं को देखते हैं, पदार्थों को देखते हैं, तो ये जो बाहर मुखता है, और जब भी हम इन चीज़ों से सुख लेने की कोशिश करते हैं और हमारी इच्छा के प्रमाण वो पूरी नहीं होती है, जो व्यक्तियां हैं उनसे भी जो हम अपेक्षा करते हैं वो हमारी पूर्ण नहीं होती है।
जी।
सुख सुविधाएं हैं उनसे जितना सुख लेना चाहते हैं उतना नहीं मिलता है, अल्पकाल का ही मिलता है, क्योंकि ये सब कुछ विनाशी है।
जी।
तो जब हमें जितनी इच्छा है उतनी हमारी इच्छाएं पूर्ण नहीं होती है, तो ऐसा लगता है कि व्यक्तियां भी हमारा सुनती नहीं हैं, हमारे अनुसार चलती नहीं हैं, तो ऐसा लगता है हमारा दुनिया में कोई नहीं।
जी।
तो अकेलापन महसूस होता है। अकेलापन जो है वास्तव में ये एक बहुत बड़ी सजा है। अनेक व्यक्तियां साथ में होगी तो भी उस व्यक्ति को अकेलापन लगेगा, किसी से बात नहीं करेगा, किसी से मिक्स नहीं होगा, कभी हंसेगा नहीं।
जी।
ऐसे व्यक्ति को फिर क्या करते हैं, डॉक्टरों के पास ले जाते हैं,
जी।
डिप्रेशन में चले जाते हैं वो। तो अकेलापन ये एक सजा है। जैसे आज देखो कोई अगर कोई भी गुनाह करता है तो उसको जेल में डालते हैं, जिससे ज़्यादा बड़ा गुनाह होता है उसको अकेले को जेल में रखते हैं।
जी।
औरों को भले साथ में रखते होंगे परंतु उस व्यक्ति को अकेला रखते हैं, तो उसको ज़्यादा सजा की फीलिंग होती है, अकेलेपन की फीलिंग होती है, उसको अकेलापन खाता है।
जी।
तो अकेलापन ये भय पैदा करता है, अकेलापन जो है ये व्यर्थ संकल्प पैदा करता है, अकेलापन जो है वो पागलपन लाता है, डिप्रेशन लाता है।
जी।
तो ये एक अकेलापन ये बड़ी सजा है। और एकांत जो है ये अंतर जगत के ऊपर आधारित होने के कारण इसमें शांति है, इसमें निर्भयता है, इसमें सुख है। तो इन दोनों में बहुत बड़ा अंतर है। हमेशा कहा जाता है अंतर्मुखी सदा सुखी।
जी।
तो जो अंतर्मुखी होके रहते हैं वो सदा के लिए सुखी रहते हैं, और जो बाहर मुखता में आते हैं वो दुख उठाते रहते हैं। जैसी जैसी परिस्थितियां बदलती है वैसी वैसी उनकी स्थिति बदलती है।
जी।
तो दो मित्र थे आपस में। एक मित्र ने कहा, थे दोनों अच्छे पैसे वाले थे और बहुत सुख सुविधाओं से रहने वाले थे। एक मित्र को पता नहीं क्या सूझी, उसने दूसरे मित्र को कहा, तुम एक मास के लिए एक कमरे में अकेला रह के मेरे को बताओ तो मैं तेरे को दस लाख रुपए इनाम दूंगा।
जी।
सब लोगों के आगे उसने चैलेंज किया उसको, तो उसको भी जोश आ गया, उसने कहा हाँ जरूर। तो उसका दूसरे दिन से उसने क्या किया, सब जो भी उसको आवश्यकता थी, किताबें थी, जो भी मनोरंजन के जो भी साधन थे वो सारे लेकर के और वो उस कमरे में बंद हो गया उसके पास।
जी।
उसको खाना पीना देते थे बाहर से ही, और सब सुख सुविधाएं भी रखी थी। और उसको ये बोला कि अगर तुम बीच में चला जाएगा तो तेरे को इनाम नहीं मिलेगा, अगर तेरे को जब भी जाना होगा तभी तू बेल बजा के पीछे जाना, ऐसा नहीं जाना।
जी।
उसने कहा बहुत अच्छा है। तो पहले तो इसको बड़ा मजा आया, अकेला रहा तो फिर सब देखता था, टीवी देखता था, कोई किताबें देखता था, पढ़ता था। पर थोड़े दिन गए तो उसको बोर होने लगा, बहुत अकेलापन लगने लगा। तो अकेलापन लगने लगा तो बेचारा बहुत हैरान हो गया, दुखी हो गया, भयभीत हो गया। फिर उसको ऐसा विचार आया कि जब भी मुझे ये अकेलेपन का चांस मिला है, एकांत मिला है, तो क्यों नहीं इसका फायदा लिया जाए।
तो वो कुछ आध्यात्मिक किताबें भी ले आया हुआ था। तो उसने बैठ के उसकी स्टडी किया, उसके बाद उसके ऊपर चिंतन किया, परमात्म चिंतन किया, आत्म चिंतन किया, तो उसको बहुत आनंद आया, उसको शांति महसूस हुई, उसको सुख का अनुभव हुआ, परमात्मा के साधा सानिध्य का उसको अनुभव हुआ।
जी।
तो बहुत उसको कैसा मास बीत गया ये मालूम ही नहीं पड़ा। अभी एक दिन सिर्फ बाकी था मास बीतने के, तो जो दोस्त था जिसने ये उसको शर्त रखी हुई थी, तो उसके अंदर बेईमानी आई कि ये व्यक्ति तो एक मास से अंदर है और ये भाग के भी नहीं गया, आया भी नहीं, अभी मेरे को दस लाख रुपए इसको देने पड़ेंगे फालतू। तो उसने प्लान बनाया कि मैं अभी इसको जा कर के खलास कर दूंगा, इनाम तो क्या दूंगा, इसको खलास करूंगा। तो उस तैयारी से वो जब ये मास पूरा हुआ तो उसके कमरे में गया। उसने जाके देखा तो व्यक्ति वहाँ था ही नहीं, कमरा खाली पड़ा था। उसने इधर उधर देखा तो वहाँ एक चिट्ठी लिखी हुई रखी थी और उसके ऊपर लिख के रखा था उसने कि मैं स्व इच्छा से जा रहा हूँ, मैं जानबूझ के तुम्हारी शर्त तोड़ रहा हूँ, एक मास से एक दिन पहले मैं जा रहा हूँ क्योंकि मुझे तेरे से इनाम नहीं चाहिए।
जी। जी।
तेरे को बहुत बहुत शुक्रिया, तुमने जो मुझे स्वचिंतन करने के लिए, प्रभु चिंतन करने के लिए ये सुअवसर दिया, जिसमें मुझे असीम शांति और ईश्वरीय प्यार मिला, इसीलिए तेरे को बहुत बहुत धन्यवाद है।
जी।
मेरे को इनाम की कोई आवश्यकता नहीं क्योंकि मेरे को अखूट खजाना मिला है और भगवान तेरे को सदा के लिए सुखी रखे, यही मेरी प्रार्थना।
जी।
तो एकांत वो चीज़ है जिससे अनेकानेक प्राप्तियां होती है और अकेलापन वो चीज़ है जो मनुष्य को खोखला कर देता है, दुखी कर देता है, अशांत कर देता है।
जी।
ये बड़ा फर्क है इसमें।
जी, मतलब कि अकेलापन व्यक्ति को स्वयं से दूर लेकर के जाता है और वहीं एकांत जो है वो व्यक्ति को न केवल स्वयं से जोड़ता है बल्कि ईश्वर से भी जोड़ता है, जहां वो परम सुख का अनुभव करता है। और जैसे आपने बताया कि उसको दस लाख की लालच नहीं रहती, तो शायद वो अपने बुराइयों से भी, अवगुणों से भी ऊपर उठ जाता है। तो दीदी एक चीज़ मैं आपसे जानना चाहूँगी कि आजकल का जो वातावरण है, जैसे मैंने आपको बताया कि संबंधों में कलह क्लेश है, अनेक टेंशन डिप्रेशन के कारण है, इस वजह से जो मनुष्य है वो आ, सोचता है कि मैं आ, इन बातों से बचने के लिए खुद को अकेला कर लूँ। वो सोचता है कि इन सब चीज़ों से मैं यदि दूर हो जाऊंगा तो मुझे शांति का अनुभव होगा, यदि मैं अकेला रहूंगा तो। तो ये तर्क कहाँ तक उचित है? क्योंकि आजकल मैक्सिमम लोग करने ही यही लगे हैं, घर में आएंगे ना किसी से बातचीत करेंगे, आ, ना किसी से उनको कोई मतलब है, अपना फ़ोन में लग जाएंगे, फ़ोन पे वो दूसरों से बातें करते रहेंगे। वो कहेंगे कि घर में अशांति का माहौल देखने से अच्छा है कि अपना साइड में होकर के चुपचाप अकेले रहो। वो सोचता है कि ये ये चीज़ से मैं शांति को प्राप्त कर सकता हूँ। आप क्या कहेंगे?
परंतु उसकी इस शांति के कारण औरों को बहुत अशांति होती है, साथ में रहने वालों को।
जी बिल्कुल सही कहा।
तो ऐसा है, हम दूसरों को अशांत करके खुद कभी शांत नहीं रह सकते हैं।
जी।
वास्तव में देखा जावे तो उस व्यक्ति को दूर जाने की आवश्यकता नहीं जिसके कारण वो अशांत होता है। समझो किसी व्यक्ति के कारण अशांत होता है, किसी रिश्ते के कारण अशांत होता है, तो उनके साथ बातचीत करके उसने अपने संबंध को मधुर बनाना चाहिए, ना कि उससे दूर भाग के जाना चाहिए।
जी।
ये इसको शमशानी वैराग बोलते हैं।
जी बिल्कुल।
टेम्पररी वैराग आता है और टेम्पररी वैराग आता है और वो इतने में गायब भी हो जाता है, वो कोई सदाकाल के लिए नहीं रहता है।
हम्म।
तो उसका ये जो तरीका है ये एकदम रॉन्ग है। अभी वास्तव में जो वो बोलता है मेरे को एकांत चाहिए, एकांत तो बहुत अलग चीज़ है। जैसे आज देखो कोई भी इन्वेंशन होती है उसके लिए एकांत की आवश्यकता होती है।
जी।
एकांत में रह के, अकेले रह करके उसका रूप बन जाते हैं। आज इतनी साइंस की इतनी इन्वेंशन हुई, उसका कारण एकांत।
बिल्कुल।
आज देखो हमारे प्राचीन जो ऋषि मुनि हैं, ये एकांत में जाकर के तपस्या करते थे। वो बहुत दूर चले जाते थे, दूर जाके गुफाओं में बैठ के, कंदराओं में बैठ के तपस्या करते थे और ऐसी एकांत की उनको अनुभूति होती थी, उनके अंदर वो सिद्धियां आ जाती थी, उनको प्राप्तियां हो जाती थी। तो ये लोग कहते हैं हमारे को एकांत चाहिए, पर वो एकांत नहीं होता है, वो दुनिया से थक जाते हैं, इसीलिए उसका नाम अच्छा नाम रख देते हैं अकेलेपन के बदले एकांत।
जी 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 जी।
पर एकांत में रह नहीं सकते हो,
जी जी, दोनों को इंटरमिक्स कर दिया, ये गलती की है हमने।
ये बहुत बड़ी गलती की।
और ये आपने बिल्कुल सही कहा कि जब हम घर में अकेला रहना शुरू कर देते हैं ना, हमारी किसी से कम्युनिकेशन हो पाती है, जिसकी वजह से कम्युनिकेशन गैप बढ़ता है और ये धीरे धीरे एक तनाव का कारण भी बन जाता है।
संबंध खराब होते हैं,
बिल्कुल सही कहा।
संबंध खराब हो जाते हैं।
कई लोगों के साथ दीदी ऐसे सिचुएशंस होती है कि घर परिवार का कुछ ऐसे सरकमस्टांसेस हो जाती हैं कि वो अकेले ही रहते हैं, ना उनके साथ कोई साथी रहता है, ना कोई और व्यक्ति कोई सपोर्ट में उनके साथ रहता है घर के अंदर। ऐसे व्यक्ति अक्सर करके एक गंभीर अकेलेपन का अनुभव करते हैं। उनको ये लगता है कि कोई साथी चाहिए हमको, हमारे साथ कोई होना चाहिए, अकेले ज़िंदगी हम कैसे काटेंगे। जबकि इधर से हमने ये भी बात की कि व्यक्ति साथ है तो भी अकेलापन है, व्यक्ति साथ नहीं है तो भी उसको अकेलापन खा रहा है, तो वो कैसे इस चीज़ से उभरे?
इसके लिए उसको थोड़ा आध्यात्मिकता का सहारा लेना पड़ेगा, क्योंकि आध्यात्मिकता वो चीज़ है जो प्रभु से जोड़ती है हमें।
जी।
आध्यात्मिकता वो चीज़ है जो हमें स्वयं से जोड़ती है।
तो अगर इस एकांत में या अकेलेपन में हम परमात्मा को हम सफ़र बना लेते अपना, क्योंकि चाहिए तो सही हमको हम सर सफ़र, तो अगर हम उसको हम सफ़र बना देते हैं तो हमारे को कभी भी अकेलापन नहीं लगता है।
जी। आ, दीदी, ये आपने एकांतवास की जो बात बताई है कि उसमें व्यक्ति अपने आप से जुड़ता है और धीरे धीरे अकेलेपन से वो उभर जाता है, जहाँ एक उदासी है, चिंता है, दुख है, परेशानी है, वो ऐसी मानसिक बीमारियों से धीरे धीरे उठता है। एकांत का जैसे आपने बताया कि व्यक्ति को एक शांति प्राप्त होती है, ईश्वर से जुड़ता है। मैं अब आपसे ये जानना चाहती हूँ कि इसके अलावा उसके जीवन पर, उसकी कार्यशैली पर, कार्य क्षमताओं पर इस चीज़ का कैसे प्रभाव पड़ता है?
देखो, जितना जितना एकांत का रस बैठता जाता है उसमें एकाग्रता की शक्ति आती।
जी।
तो जब एकाग्रता की शक्ति आती है तो कोई भी कार्य करना होगा, अगर आप एकाग्रता से मन लगा के उस काम को करेगी तो दो घंटे का काम आपका आधा घंटे में हो जाएगा। और अगर एकाग्रता नहीं होती है, हमारा मन चल विचल होता है, उस काम में हमारा मन नहीं लगता है।
जी।
ये हर एक व्यक्ति को इसका अनुभव है कि जिस समय हमारा मन और बुद्धि ठिकाने पर है उस समय हम वही कार्य थोड़े समय में करते हैं, और जिस समय हम डिस्टर्ब होते हैं उस समय हमारे को उसी कार्य में बहुत टाइम लगता है। तो कार्यशैली में बड़ा फर्क पड़ जाता है। और हमारा बुद्धि का योग एकाग्र हो जाने के कारण, एक के साथ लग जाने का कारण, एकांत का मतलब ये एक के अंत में चले जाओ।
जी।
तो जब ईश्वर का हम अंत पा लेते हैं, उसको पहचान लेते हैं, उसके साथ हमारा क्या संबंध है ये हमको मालूम पड़ जाता है और उसकी याद में रहते हैं, तो क्या होता है, उससे हमारे कर्मों में कुशलता आ जाती और हम जो कर्म करते हैं वो हमारे कर्म सक्सेस होते हैं, क्योंकि परमात्मा सर्वशक्तिवान है, तो उसको याद करने से हमें शक्ति मिलती है।
जी।
शक्ति के आधार पर आप कोई भी कार्य करेंगे तो उसमें सफलता जरूर होगी। और रॉन्ग और राइट समझने की हमारे अंदर वो जजमेंट पावर आ जाती है।
जी जी जी। जी।
अकेला होने के कारण, अकेलापन होने के कारण क्या होता है, जजमेंट पावर भी खलास हो जाती। आप क्या जज करेंगे जब सामने कुछ है ही नहीं, खुद ही नीरस है, ऐसा है।
बिल्कुल। बिल्कुल, खुद ही नीरस है वो।
इसमें बहुत फर्क होता है और जीवन में उल्लास और उमंग आ जाता है जीने की।
जी। जी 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 जी।
समझते हैं कि हमारे को सिर्फ खुद को नहीं जीना है, परंतु औरों को भी जीना सिखाना है, वो कला उनके अंदर आ जाती है।
जी।
बहुत फायदा होता है एकांतवासी बनने का।
जी। एक प्रश्न आजकल प्रैक्टिकल जो सिचुएशंस है उनको देख करके मुझे एक विचार आ रहा है कि आ, जैसे लोग बहुत बिजी रहते हैं आजकल, बहुत ज़्यादा बिजी रहते हैं, उनकी प्रोफेशनल लाइफ में इतना बिजी है, फैमिली लाइफ में वो इतना ज़्यादा बिजी हैं, तो लोग सोचते हैं कि एकांतवास के लिए हम टाइम कैसे निकालें, प्रोफेशनल लाइफ में रह करके हम टाइम कैसे निकालें, हमारा ध्यान ही नहीं जाता है, हम इतना ज़्यादा अपने काम में उलझ जाते हैं। तो ऐसे व्यक्तियों के लिए आप क्या एडवाइस करेंगे कि पूरा दिन में आ, कैसे वो एकांतवास का समय निकाल सकते हैं?
देखो ऐसा है।
जिसके साथ हमारा प्रेम होता है उसके लिए हमको समय ज़रूर मिलता है, जिससे हमें प्राप्ति होती है उसके लिए भी हमें समय मिलता है।
जी।
हम अपनी नींद भी फिटाते हैं उसके लिए, अपना आराम भी फिटाते हैं और उस प्राप्ति के पीछे भागते हैं।
जी।
तो उसी प्रकार जैसा देखो छोटा बच्चा है, छोटे बच्चे के हाथ में एक खिलौना है, आप उसको बोले कि बेटा ये मेरे को दे दो, नहीं देगा, और आप उसको बड़ी गुड़िया बताओ, छोटा फेंक देगा, बड़ी ले ले।
जी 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 बिल्कुल।
तो जिस समय ये मालूम पड़ जाता है कि एकांत से, ईश्वर के साथ प्यार करने से, आध्यात्मिकता सीखने से हमारे को बहुत बड़ी प्राप्ति होती है, तो उस प्राप्ति के आगे हमें आप ही समय मिलता है। हमें समय निकालना नहीं पड़ता है, समय मिलता है।
जी जी जी।
और आप देखो मनुष्य को कितना समय होता है, चौबीस घंटे होते हैं। तो परमात्मा क्या कहता है, एक घड़ी आधी घड़ी आधी की भी आप, आप थोड़ा समय समय तो निकालो, एक घंटा निकालो, दो घंटा निकालो, आप थोड़ा कमती सोना, जल्दी उठो, उठ करके वैसा भी कहते हैं ना, प्रभात सिमर मेरे मन, तो सवेरे का समय बड़ा अच्छा होता है।
जी जी जी। जी जी।
उस समय आप थोड़ा समय बैठ करके ईश्वरीय स्मृति में रहो, आध्यात्मिक ज्ञान को सुनो, तो उसके आपके जी, आपके जीवन में फर्क आ जाएगा। पहले तो यही करते थे ना लोग, पुराने लोग उठेंगे तो आरतियां करते थे, पूजा करते थे, सब कुछ करते थे।
जी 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 जी। भक्ति करते थे, बिल्कुल।
अभी ये टीवी वीडी क्या आ गई है तो उसमें लग गए हैं सब, तो भूल गए, इसीलिए ज्यादा डिप्रेशन में जा रहे, ज्यादा अकेले बन रहे हैं, आपस में ज्यादा मन मुटाव हो रहा है, क्योंकि यही सीन सीनरियां देखते रहते हैं।
जी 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 जी। जी। जी जी बिल्कुल। वहाँ से सारी एनर्जी हमारी ड्रेन होती है, बाहर की इंफॉर्मेशन नेगेटिव अंदर जाने से वो एकाग्रता और एकांत बिल्कुल हो नहीं पाता है।
तो ये हो, हाँ यही होता नहीं मिलता है। तो एकांत मानो कोई एक जगह पर बैठ जाना नहीं है।
बिल्कुल। जी।
एकांत का मतलब ये है कि एक जो परमात्मा है उसको जानना, उसको जान के उसके साथ संबंध जोड़ना।
हम्म।
तो जब जिसके साथ हमारा संबंध जुड़ जाता है उसकी याद तो स्वतः ही आती है ना।
जी जी जी।
आज देखो एक लड़का और लड़की है, उन लोगों का समझो एंगेजमेंट हो जाता है, तो आप ही संबंध जुड़ जाता है उनका, आप ही एक दो को याद कर।
जी।
तो परमात्मा हमारा प्रीतम भी है हम आत्माओं का, वो हमारा साजन है, हम आत्माएं उसकी सजनियां हैं।
जी। जी।
तो हमारा जब उसके साथ संबंध जुट जाता है तो हमारे को उसकी याद सिर्फ आती नहीं, उसकी याद हमको सताती है।
जी जी जी।
उसकी याद के बगैर हम रह नहीं सकते हैं।
जी।
तो जितनी जितनी उसकी याद आती है ना, उतना उतना हमारे संस्कारों में, हमारे विचारों में परिवर्तन आता है, और उस परिवर्तन के आधार पर हमारा जीवन चेंज हो जाता है।
तो अब दीदी एक चीज़ और मैं आपसे जानना चाहूँगी कि जब वो अपनी एनालिसिस करना शुरू करता है और जैसे कि आपने बताया ईश्वर से जुड़ता है, ईश्वर से कनेक्ट होकर के जो उसे शक्तियाँ प्राप्त होती हैं तो वो परिवर्तन करने में उनको लगाता है, इसके अलावा और ऐसा क्या चिंतन वो करे जिस जिससे उसकी अपनी एनर्जी लेवल हायर होना शुरू हो जाए, किस तरीके के विचार वो क्रिएट करे?
देखो वैसे भी आप देखो तो गीता का अगर सार बुद्धि में रखे ना मनुष्य, कि जो हो रहा है, जो हुआ है वो अच्छा है, जो हो रहा है वो उससे भी अच्छा है, और जो होने वाला है वो अच्छे से अच्छा है।
जी।
अगर इतना सार बुद्धि में आवे ना तो उसकी एनर्जी आप ही बढ़ेगी और जो उसकी लीकेज है वो बंद हो जाएगी।
जी।
कि जो हो गया वो तो हो गया, अच्छा ही हो गया, जो होने वाला है वो, जो चल रहा है वो भी अच्छा है, जो होने वाला है वो उससे भी अच्छा है। तो जब इस बात को समझ लेता है ना, भूतकाल, वर्तमान काल और भविष्य काल, इनको समझने के बाद उसके पास एनर्जी सेव होती है।
जी।
नहीं तो क्या होता है, व्यर्थ संकल्पों के कारण हमारी एनर्जी वेस्ट होती है।
जी।
तो इससे क्या होता है, हमारे अंदर वो एकाग्रता आती जाती है, हमारी स्थिति निश्चिंत होती जाती है, हम निर्भय होते जाते हैं कि कुछ भी ऐसा होने वाला नहीं है जिससे हमारा नुकसान होने वाला, क्योंकि हमारा साथी स्वयं है भगवान। अकेला अगर समझते अपने को, अकेलापन होता है तो उसमें डर होता है, भय होता है, परंतु एकांतवासी को कभी डर नहीं होता है, वो निर्भय हो जाता है, हर परिस्थिति का सामना करने की उसमें शक्ति आ जाती है।
हम्म। जी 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 जी। जी।
ये बहुत बड़ा फर्क होता है।
आ, तो दीदी आपने एक बड़ी डिस्टिंग्विश्ड एक बात बताई है कि अकेलेपन में व्यक्ति अपने आप से भी दूर होता है और ईश्वर से भी कनेक्टेड नहीं रहता, जबकि एकांत में जो है परिवार से भी दूर होता है, लोगों से भी सबसे दूर हो जाता है, रिलेशनशिप से भी।
परिवार से भी दूर होता है बहन, कट कट हो जाता है।
जी जी जी। और एकांत में वो सबसे कनेक्टेड भी रहता है, ईश्वर से भी कनेक्टेड रहता है, स्वयं से भी कनेक्टेड रहता है। ये कितनी एक बड़ी बारीकी लाइन है समझने के लिए। आ, दीदी अब मैं जाते जाते आपसे ये पूछना चाहूँगी कि ये जीवन का सफ़र जहाँ अकेलेपन में नीरस हो जाता है, उदासी छा जाती है, तो वहीं और जीवन के सफ़र को हम कैसे एंजॉइंग बना सकते हैं, कैसे आनंद भरा और मस्ती भरा बना सकते हैं?
अगर हमें हमारा जीवन आनंदमय बनाना है तो हमें आनंद देना चालू करना चाहिए, क्योंकि जो चीज़ औरों को दी जाती है वो चीज़ बढ़ती है।
जी।
तो आप जितना जितना औरों को खुश रखेंगे उतना उतना आप खुश होते जाएंगे। आज आप देवी देवताएं देखो कितने खुश हैं, क्योंकि वो संपन्न हैं, वो संतुष्ट है। तो हमें जीवन में संतुष्टता के गुण को धारण करने की आवश्यकता है, तो सदा के लिए हम खुश रहे। हम खुश रहेंगे तो औरों को भी खुशी बांट सकेंगे। आज देखो हर एक भगत मंदिरों में जाके क्या करता है, दर्शन करके अपने मन को प्रसन्न करता है, उनकी प्रसन्नता को देख के।
जी।
तो हमारा भी चेहरा ऐसा प्रसन्न हो जाएगा जो हमें देख के और भी प्रसन्न होने लग पड़ेंगे।
जी।
उसके लिए संतुष्टता बहुत आवश्यक है और दिव्य गुणों से भरपूर बनने की आवश्यकता है।
जी जी जी। ये आ, आ, कितनी अच्छी बात आपने बताई है कि संतुष्ट रहना आज के टाइम में बहुत आवश्यक है। शायद संतुष्टता के मायने ये है कि व्यक्ति जो है, जहाँ है, जैसा है, उन्हीं परिस्थितियों में वो खुश रहना सीखे, क्योंकि अक्सर करके ये लोग यही सोचते हैं कि सारी चीज़ें जब तक नहीं आएंगी तब तक संतुष्टता आनी जीवन में बड़ी असंभव चीज़ है।
दीदी, आज आपने इतनी बेहतरीन चर्चा की है, इतनी क्लियर तरीके से इस डेफिनेशन को आपने क्लियर किया है कि एक अकेलापन क्या है और एकांत क्या, और एकांत कितनी एक एंजॉइंग यात्रा है जीवन की, ईश्वर के साथ, सबके साथ। दीदी, इस चर्चा के लिए आज मैं आपका बहुत बहुत तहे दिल से बहुत बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ। ओम शांति।
ओम शांति।
तो दर्शकों, आज के इस डिस्कशन से हमने एकांत और अकेलापन, इसके डिफरेंस को, इसके अंतर को हमने बहुत गहराई से समझा। पहली चीज तो ये कि अकेलापन जो है वो दुख की स्थिति है, वहीं एकांत सुख की स्थिति है। अकेलापन गमगीन स्थिति है और वहीं एकांत एक आनंदमयी स्थिति है। अकेलापन न केवल व्यक्ति को स्वयं से दूर कर देता है, बल्कि साथियों से, मित्रों से और परमात्मा से भी दूर कर देता है। वहीं एकांत एक ऐसा मार्ग है जहां व्यक्ति न केवल स्वयं से जुड़ता है बल्कि ईश्वर से भी जुड़ता है। और एक यही एकांत का मार्ग है जिससे व्यक्ति की जीवन सुखमय, संतुष्ट और संपन्नता भरी बन जाती है। तो दर्शकों, आज का ये एपिसोड हम यहीं समाप्त करते हैं। अगले विषय में फिर से हम कुछ ना कुछ और नई बातें सीखेंगे, जानेंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाजत। नमस्कार, ओम शांति।